दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, विपक्षी के गठबंधन को लेकर बड़ी खबर, नए नाम का हो गया ऐलान। जहाँ देखिए, विपक्षी एकता के दूसरे दिन की बैठक मंगलवार को बेंगलुरु में हुई। 2024 के आम चुनाव में भाजपा को हराने के लिए विपक्ष के 26 दल एक साथ आए हैं। वहीं देखिए, बैठक में विपक्षी दलों के गठबंधन का नया नाम इंडिया रखा गया है। इसका full form Indian National Development Inclusive Alliance है। इसका ऐलान कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने विपक्षी दलों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। उन्होंने कहा कि समन्वय के लिए 11 सदस्यों की कमेटी और एक कार्यालय जल्द बनाया जाएगा। इसकी घोषणा मुंबई में होने वाली हमारे अगली बैठक में होगी। वह देखिए, खड़गे ने कहा कि भाजपा ने लोकतंत्र की सभी एजेंसियों, ईडी, सीबीआई आदि को नष्ट कर दिया है। हमारे बीच राजनीतिक भेद है, लेकिन हम देश को बचाने के लिए साथ आए हैं। उन्होंने आगे कहा कि इससे पहले हम पटना में मिले थे, जहाँ सोलह पार्टियाँ मौजूद थी। आज की बैठक में छब्बीस पार्टियों ने हिस्सा लिया है। यह देखकर एनडीए छत्तीस पार्टियों के साथ बैठक कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि वो कौन सी पार्टियाँ है, वे रजिस्टर्ड है भी या नहीं। सारी मीडिया पर मोदी का कब्जा है। ऐसा पहले कभी नहीं देखा था कि मीडिया हमारे खिलाफ इतना शत्रुतापूर्ण है। बड़ी खबर में देखिए, एनडीए की बैठक में बिहार की चार पार्टियाँ शामिल है। चिराग ने मोदी के पैर छुए, पीएम मोदी ने लगाया गले। जहाँ देखिए, दिल्ली के अशोका होटल में एनडीए की बैठक में लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष पशुपति नाथ पारस भी पहुँचे हैं। आपको बता दें कि इस बैठक में बिहार की चार पार्टियाँ शामिल हुई है। आपको बता दें कि एनडीए की बैठक से पहले लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने औपचारिक रूप से घोषणा किया कि लोक जनशक्ति पार्टी अब एनडीए का हिस्सा है। मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि मैंने बीजेपी नहीं, नीतीश के कारण एनडीए छोड़ा था, एक बार फिर एनडीए के साथ है। हमने कभी भी पार्टी के सिद्धांतों से समझौता नहीं किया है। वहीं देखिए, हाजीपुर सीट से लोजपा के चुनाव लड़ने की बात कही है। बता दें कि इस सीट पर उनके चाचा और केंद्रीय मंत्री पशुपति पारसनाथ सांसद है। वो हाजीपुर सीट छोड़ने को तैयार नहीं है। बड़ी खबर में देखिए, पप्पू यादव का महागठबंधन को अल्टीमेटम, अगस्त तक गठबंधन में करे शामिल। जी देखिए, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर महागठबंधन में शामिल नहीं किए जाने पर नाराज़गी जताई है। उन्होंने कहा कि बार बार आग्रह के बावजूद भी अभी तक उनकी पार्टी को महागठबंधन में शामिल नहीं किया गया है। यह हैरानी की बात है। उन्होंने कहा कि मैंने महागठबंधन के नेताओं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी आग्रह किया है कि मुझे महागठबंधन का हिस्सा बनाया जाए, लेकिन इस विषय पर अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया है। पप्पू यादव ने अल्टीमेटम देते हुए कहा कि अगस्त तक अगर हम महागठबंधन में शामिल नहीं हो पाए तो अकेले पाँच सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने बताया कि राजद सुप्रीमो लालू यादव से मिलकर भी उन्होंने महागठबंधन का हिस्सा बनाए जाने को लेकर आग्रह किया था।
बड़े खबर में देखिए, सहारा का 10 करोड़ लोगों को वापस मिलेगा पैसा, अमित शाह ने लॉन्च किया पोर्टल। जहाँ देखिए, सहारा इंडिया में निवेश करके फंसे लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। निवेशकों के पैसे लौटाने के लिए केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने सहारा रिफंड पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल के जरिए सहारा के निवेशक अपना पैसा क्लेम कर सकते हैं। पैसा रिफंड पाने के लिए सहारा की चार कोऑपरेटिव सोसाइटी के निवेशक आवेदन कर सकते हैं। बताया जा रहा है कि इन सोसाइटी में करीब दस करोड़ निवेशकों के पैसे फंसे हुए हैं। इसमें सबसे ज़्यादा निवेशक बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के हैं। लंबे समय तक पैसा वापस नहीं मिलने पर निवेशकों के द्वारा केंद्र सरकार से हस्तक्षेप करने की अपील की गई थी। केंद्र सरकार के इस फैसले से करोड़ों निवेशकों को बड़ा फायदा होने वाला है। अधिक जानकारी के लिए आपको बता दें कि केंद्र सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए portal M O C refund dot C R C S dot government dot in के माध्यम से सहारा समूह के चार कोऑपरेटिव सोसाइटी के निवेशकों को ही पैसा वापस मिलेगा। बताया जा रहा है कि पोर्टल के माध्यम से केवल वो निवेशक पैसा वापसी के लिए आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने Sahara credit cooperative society limited, Saharayan universal multipurpose society limited, Hamara India credit cooperative society limited और status multipurpose cooperative society limited में अपना निवेश किया था। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आज भी रुक रुक कर होगी बारिश। जहाँ देखिए, बिहार के कई जिलों में अगले पाँच दिनों के अंदर बारिश की छिटपुट स्थितियां बनी रहेगी। इसी दौरान कहीं कहीं वज्रपात और मेघ गर्जन के आसार बने हुए हैं। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए पटना सहित 19 जिलों में वज्रपात और मेघ गर्जन की चेतावनी जारी की है। दरअसल मानसून ट्रप गंगानगर, नारौल, अलीगढ़, वाराणसी, डाल्टनगंज एवं निम्न दबाव के क्षेत्र से होकर गुजर रही है। इसके कारण बिहार के कुछ हिस्सों में बारिश का अनुमान लगाए जा रहे हैं। इन्हीं वजहों से मौसम विभाग ने कुछ जिलों में अलर्ट भी जारी किया है। मौसम विभाग की तरफ से गया, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज में भारी से बहुत भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इन इलाकों में लोगों को बारिश के दौरान घर से बाहर निकलने से परहेज करने को भी कहा गया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के पांच जिलों के डीएम को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया सम्मानित। जहाँ देखिए, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मंगलवार को बिहार के पांच जिलों के लैंड रिकॉर्ड्स के डिजिटाइजेशन के बेहतर काम के लिए सम्मानित किया है। नालंदा, जहानाबाद, लखीसराय, भोजपुर और किशनगंज को मिला भूमि सम्मान से नवाजा गया है। वहीं देखिए, इन जिलों के डीएम के अलावा विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मल्होत्रा, निदेशक भू अभिलेख एवं परिमाप सचिव जय सिंह और आईटी प्रबंधन आनंद शंकर सम्मानित किए गए हैं। वहीं देखिए, सम्मान समारोह का आयोजन नई दिल्ली के विज्ञान भवन में किया गया था। पुरस्कार के लिए नौ राज्यों के अड़सठ जिलों का चयन किया गया था। इसमें बिहार के पाँच जिले शामिल हैं। बड़ी खबर में देखिए, राजगीर में तीर्थ पूजन और ध्वजारोहण के साथ शुरू हुआ मलमास मेला, श्रद्धालुओं के लिए होगी विशेष सुविधाएं। जब देखिए, बिहार के पर्यटक शहर राजगीर में मंगलवार को अधिक मास आरंभ होते ही त्रिवार्षिक राजकीय मलमास मेला शुरू हो गया है। सनातन संस्कृति व परंपरा से धार्मिक ध्वजारोहण कार्यक्रम संपन्न होने के साथ ही मलमास मेला स्नान शुरू हुआ है। 2001 के पहले ही पूरे विधि विधान से सप्तधारा कुंड में तीर्थ पूजन किया गया। वहीं देखिए वहां के डीएम ने बताया कि मलमास मेला क्षेत्र में पंद्रह सस्ती रोटी की दुकानें खोली गई है। सस्ती रोटी के स्टॉल से गुणवत्तापूर्ण भोजन तीस से चालीस रुपये में भरपेट मिलेगा। संपूर्ण मेला क्षेत्र में फुटपाथ से लेकर होटल तक में खाद्य सामग्रियों की गुणवत्ता बनाए रखने हेतु खाद्य निरीक्षकों द्वारा नियमित जांच की जा रही है। साथ ही तीर्थ यात्रियों की स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए मलमास मेला क्षेत्र में चार अस्थायी अस्पताल खोले गए हैं। इसके अलावा दस मेडिकल कैंप बनाया गया है। मेला ड्यूटी चालीस चिकित्सकों और 135 स्वास्थ्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति भी की गई है। दिव्यांग जनों और वृद्ध जनों की सुविधाओं के लिए ब्रह्मकुंड क्षेत्र में व्हील चेयर एवं वॉलंटियर की व्यवस्था की गई है। महिलाओं की सुरक्षा और प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए मेला क्षेत्र में सौ चेंजिंग रूम का निर्माण कराया गया है। बड़ी खबर में देखिए, पैसेंजर को मलमास मेला के लिए रेलवे ने दी बड़ी सुविधा। पटना से राजगीर के बीच एक महीने तक चलेगी स्पेशल ट्रेन। जी देखिए, राजगीर में मलमास मेला की शुरुआत हो रही है। राज्य सरकार की तरफ से इसके लिए बड़े स्तर पर तैयारी की गई है। मेले में बड़ी संख्या पर लोगों की भीड़ उमड़ेगी। इस संभावनाओं को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे ने भी अपनी तरफ से तैयारी की है। मंगलवार को रेलवे ने पटना और राजगीर के बीच एक स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान किया है, जो पूरे एक महीने तक चलेगी। इस स्पेशल ट्रेन में स्लीपर क्लास के साथ और जनरल क्लास के साथ कोच होंगे। सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के अनुसार 19 जुलाई से लेकर 18 अगस्त तक यह स्पेशल ट्रेन पटना से राजगीर के बीच डेली चलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ट्रेन संख्या जीरो तीन दो पाँच जीरो पटना जंक्शन से मलमास मेला स्पेशल डेली सुबह साढ़े दस बजे रवाना होगी और एक बजकर चालीस मिनट में राजगीर पहुंचेगी। बिहार में बाढ़ को लेकर अलर्ट मोड पर सरकार, एनडीआरएफ व एसडीआरएफ का अभियान शुरू। जी देखिए, बिहार में संभावित बाढ़ को लेकर निगरानी बढ़ा दी गई है। आपदा प्रबंधन विभाग को विभिन्न जिलों से मिली रिपोर्ट के बाद सभी जिलों को दिशा निर्देश भेजा गया है कि बाढ़ से बचाव के लिए सभी जिलाधिकारी सतर्क रहे। विभाग के मुताबिक 28 जिलों बाढ़ से हर साल थोड़ा थोड़ा बहुत प्रभावित होता है, जहां बाढ़ राहत अभियान चलाया जाता है। हाल के दिनों में कई नदियों के जल स्तर में बढ़ोतरी हुई है, जिसके बाद एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के जवानों को पूर्व के वर्षों में बाढ़ प्रभावित इलाकों में धीरे धीरे तैनात करना शुरू कर दिया है, ताकि बाढ़ के दौरान राहत कार्य में सभी लोगों को आराम से प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा जा सके। वहीं देखिए, पिछले कुछ वर्षों के मुताबिक देखा गया है कि बाढ़ अगस्त सितंबर में सबसे अधिक जिलों को प्रभावित करती है। इसी कारण से सभी बांधों की निगरानी बढ़ाई गई है। यहाँ के स्थानीय लोगों को भी जोड़ा जाएगा ताकि पानी के स्तर के बढ़ने की सूचना हर स्तर से जिला प्रशासन तक तुरंत पहुंचे और कहीं भी बाढ़ से लोग परेशान नहीं हो। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के स्कूलों में इंटरनेट की सुविधा जल्द मिलेगी। ज्यादा के राज्य के सरकारी विद्यालयों में जल्द ही इंटरनेट की सुविधा होगी। प्रारंभ में हर जिले के 10-10 चयनित विद्यालयों में यह व्यवस्था लागू होगा ताकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की सुविधा इन विद्यालयों में बहाल हो सके। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी किया है। विभाग का निर्णय है कि अब हर दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विद्यालयों में चल रही गतिविधियों की जानकारी प्रधान अध्यापकों से ली जाएगी। इस व्यवस्था की शुरू करने के लिए विभाग ने 24 जुलाई का दिन तय किया है। इसी क्रम में जिला को कहा गया कि आप अपने जिले के वैसे 10 माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के चिन्हित करें जहां स्मार्ट क्लास पहले से संचालित है। ऐसे विद्यालयों में टीवी स्क्रीन उपलब्ध है। ऐसे विद्यालयों में बीएसएनएल का इंटरनेट कनेक्शन लेकर ट्रायल के तौर पर यह देखें कि वहां इंटरनेट काम कर रहा है या नहीं। वह देखिए, इंटरनेट का खर्च विद्यालय के विकास कोष से किया जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, स्कूलों के शिक्षक के मोबाइल इस्तेमाल करने पर रोक, आदेश नहीं मानने पर कटेगी सैलरी। जी हाँ देखिए, सूबे में कार्य अवधि के दौरान शिक्षकों के मोबाइल फोन के इस्तेमाल करने पर रोक लगाने का आदेश जारी किया गया है। बिहार के दरभंगा जिले के मनीगाछी प्रखंड के बीओ ने यह आदेश जारी किया है। आदेश में कहा गया कि सभी शिक्षक काम के दौरान अपने मोबाइल फोन बंद कर दे और उन्हें अपने संबंधित प्रधान अध्यापक के पास जमा कर दे। आदेश का पालन नहीं करने वाले शिक्षकों की सैलरी काटने की भी बात कर दी गई है। आपको बता दें कि 17 जुलाई 2023 को बीईओ ने जिले के सभी प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों के प्रधान अध्यापकों और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के प्रधान अध्यापकों के नाम एक पत्र जारी किया है। पत्र में बताया गया है कि हाल के दिनों में स्कूलों में निरीक्षण के दौरान शिक्षकों द्वारा घंटों मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर विभागीय आदेश का उल्लंघन का खुलासा हुआ है। इस पर अंकुश लगाने के लिए बीईओ ने अपने अधिकार का प्रयोग करते हुए स्कूल में पठन पाठन के दौरान शिक्षकों के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर रोक लगाने का आदेश जारी किया है। बड़ी खबर में देखिए, पीएम किसान के लाभार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी, इस दिन करोड़ों किसानों के खातों में आएगी चौदहवीं किस्त के पैसे। देखिए, पीएम किसान योजना के लाभार्थियों को जल्द ही चौदहवीं किस्त के पैसे आ जाएंगे। इस योजना के लाभार्थियों के लिए एक बड़ी खबर है। बता दें कि करोड़ों किसानों के खाते में इसी महीने के चौदहवीं किस्त के पैसे ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। सरकार ने किसानों को किस दिन तक पैसे मिल जाएगी इसकी भी सूचना दे दी है। सरकार साइट्स की माने तो अट्ठाईस जुलाई को देश के लगभग नौ करोड़ किसानों के खाते में दो हजार रूपये ट्रांसफर कर दिया जाएगा। PMmodi direct benefit transfer यानी डीबीटी के जरिए अठारह हजार करोड़ रुपए ट्रांसफर किए जाएंगे। बता दें कि पीएम किसान योजना की तेरहवीं किस्त सत्ताईस फरवरी को कर्नाटक से जारी की गई थी। पीएम किसान से जुड़े लाभार्थियों का इंतजार इसी महीने अंत में समाप्त हो जाएगा और सभी के खातों में उनकी राशि आ जाएगी। वहीं हाल में पीएम किसान पोर्टल पर फार्मर्स कॉर्नर में लाभार्थियों के लिए एक ऐप को लॉन्च किया गया है। किसान अब अपने मोबाइल पर पीएम किसान मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। में देखिए, बिहार में अब हर जमीन मालिक का होगा अपना भूमि अकाउंट नंबर। जहाँ देखिए, सूबे के हर जमीन मालिक का अपना भूमि अकाउंट नंबर होगा। इसके उद्देश्य से लोगों को जमीन के कागजात खासकर जमाबंदी पेपर को आधार नंबर से लिंक करने का काम शुरू हो गया है। राजस्व कर्मचारी ऐप में यह व्यवस्था दी गई है। राज्य के अधिकांश अंचल कार्यालयों में इस बाबत नोटिस भी जारी कर दिया गया है ताकि लोगों को जानकारी मिल सके। भूमि अकाउंट बनाने का उद्देश्य फर्जीवाड़ा रोकना, एक जमीन की दोहरी जमाबंदी नहीं होने और भूमि विवाद के मामले को सुलझाना है। देखिए, सूबे में चार करोड़ अठारह लाख जमाबंदी है। भूमि के सर्वेक्षण के दौरान राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को यह जानकारी मिली कि ज्यादातर भूमि में फर्जीवाड़ा का काम रजिस्ट्रार दो में छेड़छाड़ के कारण हुआ है।
एक जमीन दो या दो से अधिक लोगों के नाम जमाबंदी कर देने की शिकायत थी, इसीलिए राजस्व कर्मचारी ऐप को आधुनिक बनाया गया है ताकि ऐसे फर्जीवाड़ा पर रोक लगाई जा सके। इसलिए जमाबंदी पेपर को आधार नंबर से लिंक करने पर यह समस्या समाप्त हो जाएगी, क्योंकि आधार से लिंक जमीन के साथ ही यदि कोई फर्जीवाड़ा करता है तो पहले ही जानकारी मिल जाएगी। देखिए राज्य में मीटर रिचार्ज नहीं किए तो लगेगा दो गुना जुर्माना। जब देखिए पैसों में चार लाख अस्सी हजार स्मार्ट मीटर लग गए हैं। इसमें छह हजार ऐसे उपभोक्ता हो जिन्होंने काफी समय से अपने मीटर को रिचार्ज नहीं किया है। पेसो इन सभी मीटरों की जांच करेगा। इस उपरांत यदि अवैध रूप से बिजली उपभोग करते हुए पकड़े गए तो उन पर भारी जुर्माना लगेगा। जुर्माने की राशि चोरी पकड़े जाने के एक साल पहले तक दोगुनी बिजली पर देना होगा। वहीं प्रति माह सौ यूनिट पर जुर्माना लगेगा। वहीं देखिए पेसू को जून के राजस्व संग्रह का लक्ष्य दो सौ सैंतीस करोड़ मिला था, इसकी तुलना में दो सौ तैंतीस करोड़ संग्रह हुआ है। जीएम राजस्व अरविंद कुमार ने इसको लेकर बिजली कर्मियों के साथ समीक्षा की बैठक की है। इसमें नब्बे फीसदी से कम राजस्व संग्रह करने वाले डिवीजनों को लक्ष्य पूरा करने को कहा गया है। उन्होंने बिजली चोरी के खिलाफ नियमित अभियान चलाने का निर्देश दिया है। डिवीजन के प्रत्येक सेक्शन में रोजाना 20 मीटरों की जांच की जाएगी। नब्बे फीसदी से कम राजस्व संग्रह करने वाले डिवीजन दानापुर, खगौल, पटना सिटी, गुलजार बाग और बांकीपुर है।